Interest on debenture. देखो सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन debenture समझते हैं होता क्या है, और पहले तो आपको इंटरेस्ट निकालना आना चाहिए, तभी उसकी हम जर्नल एंट्री करेंगे। अगर मैंने कहा टेन परसेंट debenture रुपीस दो लाख, तो आप मुझे आंसर बताइए इंटरेस्ट कितना होगा, इंटरेस्ट कितना होगा। मैंने लिखा टेन परसेंट debenture रुपीस दो लाख, तो यहाँ पे इंटरेस्ट अगर आप कैलकुलेट करते हो तो क्या होगा, बीस हजार होगा। क्या होगा सर, बीस हजार। मैंने कहा ten percent debenture five thousand at the rate hundred each. अब बताइए मुझे आंसर इंटरेस्ट, अब बताइए कितना आएंगे इंटरेस्ट, सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट सीख लेना। तो सर यहाँ पे आएगा पाँच हजार इंटू में सौ, ये तो हो गया debenture, इसका दस परसेंट that is पचास हजार। पाँच हजार नहीं आएगा, कितना आएंगे पचास हजार। इसके बाद nine percent debenture two thousand at the rate hundred rupees each, issue at premium ten percent. अब बताइए इंटरेस्ट क्या होगा। अब जो इंटरेस्ट होगा सर, दो हजार रुपए का debenture इनटू में सौ और इनटू में interest nine percent, that is eighteen thousand. Sir premium का कुछ नहीं होगा? नहीं होता प्रीमियम का कुछ, इंटरेस्ट निकलता है हमेशा, इंटरेस्ट हमेशा निकलेगा फेस वैल्यू पे। समझ में आया? अगला eight percent debenture two thousand at the rate hundred issue at ten percent discount. अब बताइए बताओ कितने होंगे। तो नाउ 2000 इंटू में 100, 2 लाख इंटू में 8% 16,000। लेकिन हालांकि सर पैसे तो कम आए होंगे, तो हमेशा इंटरेस्ट निकलेगा। पहले तो इंटरेस्ट निकालना सीख गए आप कि सर इंटरेस्ट जो है वो हमेशा फेस वैल्यू पे ही निकलेगा, ये बात क्लियर होना चाहिए। तो बच्चे ये वाला तो निकाल लेते हैं, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं यार प्रीमियम पे ऐड करें ना करें, उस तरीके से, ठीक है। चलो आगे देखते हैं सर। अब interest on debenture, इस कॉन्सेप्ट को और आगे लेके चलते हैं। शुरू से ही बच्चा इसमें ना परेशान सा रहता है, तो इसलिए इसको इजी बनाते हैं। जैसे मान लो एक X Y Z limited company है, ठीक है, एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है, ये हमारा एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है। नाउ इसने क्या करा, इशू करा, इशू किया debenture और rupees ten lakh at the rate hundred each और परसेंटेज टेन परसेंट है, ठीक है। हाँ, दस लाख रुपीस हंड्रेड रुपीस का एक था, तो टेन परसेंट debenture था। किसको इशू किया सर? किसी पब्लिक को ही किया होगा। तो पहले तो आप मुझे एक जवाब दे दो कि मैं इसको इंटरेस्ट हर साल का, कंपनी जो है, जो ये कंपनी है हर साल इंटरेस्ट पेड करेगी, है कि नहीं? इंटरेस्ट क्या करेगी? पेड करेगी। किसको करेगी सर? Debenture holder. अब बताओ इस वाले एग्जांपल में कितना पेड करेगी? तो दस लाख रुपीस के टर्म्स में ये तो मल्टीप्लाई नहीं करना, तो सीधा एक लाख पेमेंट करेगी। कंपनी के लिए ये इंटरेस्ट जब पेड करेगी तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्या माना जाएगा? कंपनी के लिए क्या माना जाएगा? एक्सपेंस माना जाएगा। और इसका क्या माना जाएगा? debenture होल्डर का इंटरेस्ट इसके लिए क्या माना जाएगा बताओ, इसके लिए क्या माना जाएगा? डिविडेंड कैसे बन जाएगा? इनकम। इसके लिए क्या होगा? इनकम। समझे? जो हम जर्नल एंट्री करेंगे, जो अकाउंटिंग करेंगे, वो हम कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे या फिर debenture होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे? कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू। कंपनी का तो सिंपल सा एक्सपेंस है जो पेमेंट कर दिया, तो कंपनी इंटरेस्ट की दो एंट्री करेगी। नंबर वन, सबसे पहले भैया इंटरेस्ट खर्चा है तो डेबिट करो, ठीक है, इंटरेस्ट खर्चा है तो डेबिट करो। और किसको देना है सर? टू debenture होल्डर को देना है, है ना। ये एंट्री कर दिया इसने ड्यू। उसके बाद भैया इंटरेस्ट की आप पेमेंट कर दो, तो पेमेंट कैसे करेंगे सर? debenture होल्डर को करो, टू बैंक, ये लो पेमेंट हो गया। तीसरी एंट्री करते हैं हम इस इंटरेस्ट को पी एंड एल में डालने का, तो profit and loss, profit and loss तो रहा नहीं अब, तो statement profit and loss to interest. मैं इंटरेस्ट लिख रहा हूं तो समझ लो वहां पे इंटरेस्ट ऑन debenture है। ये तीन एंट्री करनी पड़ती है। पहले तो इंटरेस्ट का बेसिक सा फंडा समझ लो सर, यही होगी तीन। और कौन करने जा रहा है? कंपनी करने वाला है। और किसको करने जा रहा है? debenture होल्डर को। यहां तक तो बात ठीक है, सिंपल है, लेकिन यहां पे हमें परेशान करने के लिए आ जाता है income tax, income tax department. यानी अब पता है क्या, हम जब बिजनेस करते हैं तो हमें एक कानून को नहीं फॉलो करना पड़ता है, हमें इनकम टैक्स को भी मानना पड़ेगा, हमें जीएसटी के कानून को भी मानना पड़ेगा, हमें कंपनीज लॉ के भी कानून को मानना पड़ेगा और हमें सेबी के भी कानून को मानना पड़ेगा। ये तो हो गए जो कंपनी से रिलेटेड है। इसके अलावा सोसाइटी के कानून, आपके एथिकल जो हमारे ऊपर है, बोनस के कानून, वेजेस के कानून, बहुत सारे लॉ को लेके चलना पड़ता है। ऐसा नहीं है कंपनी खोला जो मन में आए कर लिया, इतना आसान नहीं है कंपनी चलाना जितना लोगों को लगता है। तो अब यहाँ पे एंट्री होता है सर इनकम टैक्स का। इनकम टैक्स कहता है कि भाई हम बहुत परेशान हैं, और इनकम टैक्स हमेशा से ही परेशान रहा है, और परेशानी की वजह है कि जो पर्सन है, क्योंकि इनकम टैक्स क्या करता है, लोगों को बोलता है टैक्स दो। अब कोई भी पर्सन इंडिया के अंदर टैक्स देना ही नहीं चाहता। अब क्यों नहीं देना चाहता? आपको एक तरीके से सिंपल सा नेचर समझो कि यार फ्री फंड के पैसे देने हैं उसको, ठीक है। तो हर एक पर्सन, हर एक पर्सन चाहता है कि भैया हम ना टैक्स, अगर बात करें टैक्स ना दे, यानी मैं पर्सन मैंने यहां लगा दिया, ये तो पर्सन नहीं है, ये तो गवर्नमेंट है, ये तो टैक्स अथॉरिटी है, गवर्नमेंट है, और ये चाहेगा कि मैं, क्योंकि इसकी इनकम है तो इनकम के ऊपर मैं टैक्स दूं या ना दूं, नहीं दूं मैं। आपकी भी इनकम होगी, मान लेते हैं आपने, अगर आपको जान के हैरानी होगी इंडिया के अंदर टैक्स इतना होता है कि अगर आप एक करोड़ रुपए कमाते हो ना साल का, तो आपको चालीस लाख रुपए टैक्स देना पड़ेगा, उससे ज्यादा ही हो जाता है टैक्स एक करोड़ पे। तो एक करोड़ के ऊपर तीस परसेंट बोलने का उस पर सरचार्ज वगैरह बहुत सारी चीजें लग जाती है। तो चालीस करोड़, चाल, एक, एक लाख पे, एक करोड़ पे आपको चालीस लाख रुपए तो टैक्स ही देना पड़ेगा, जितने तो लोग कमाते भी नहीं हो।
आपको मिला कितना? साठ लाख। तो अगर आपकी एक करोड़ की इनकम है तो आप चालीस लाख नहीं देना चाहोगे। हाँ एक करोड़ की इनकम है तो पांच सात हजार होते तो दे देते भाई, नहीं देना चाहेंगे। अब इनकम टैक्स के अंदर जो पर्सन काम करते हैं ना, वो मुश्किल से कितने होंगे? दो लाख, इससे ज्यादा तो नहीं होंगे। पांच लाख होंगे, इससे ज्यादा तो नहीं होंगे। और हमारे देश की जनसंख्या जो है वो है 140 करोड़, जिसमें से मान लो मोटा मोटी कम से कम 70 करोड़ तो ऐसे लोग होंगे जो पैसे कमा ही रहे होंगे, बाकी बच्चे उच्चे बूढ़े बूढ़े हो गए होंगे। तो 70 करोड़ लोग तो ऐसे ही हैं। अब मैं दो लाख लोगों को बोलूं जाओ 70 करोड़ लोगों के पीछे और पकड़ के लाओ, तो क्या पॉसिबल है? नहीं है, क्योंकि भाई ये तो इसका टेन परसेंट, टेन परसेंट क्या एक परसेंट लोग तक भी नहीं पहुंच पाएगा, सात करोड़ लोग को भी ये अप्रोच नहीं कर पाएगा। इसलिए इनकम टैक्स अथॉरिटी जो है वो परेशान रहता है, यार मेरे पास टैक्स आ नहीं रहे। और अगर इसने मान लो अपने पास ज्यादा एम्प्लॉय हायर कर लिया, सपोज करो इसने दस करोड़ एम्प्लॉय हायर कर लिया, तो सैलरी कहां से देगा? टैक्स आ नहीं रहा, सैलरी जा रहा है, तो दिक्कत हो जाएगी। लेकिन इंडिया के अंदर मान लेते हैं कि कंपनी की बात करें तो कंपनी अगर इंडिया में बड़ी कंपनी लेके चलो तो सपोज करते हैं कि पांच लाख कंपनी है इंडिया के अंदर, पांच लाख कंपनी है, तो इनकम टैक्स सत्तर करोड़ लोगों तक नहीं पहुंच सकता, लेकिन इसके पास एक तो तरीका है कि वो किसके पास पहुंच सकता है, पांच लाख कंपनीज। क्योंकि अगर पांच लाख कंपनी है तो पांच लाख कंपनीज ही किसी ना किसी को पेमेंट कर रहा है और उसकी इनकम बन रहा है। तो हम कंपनी के ऊपर अपना रूल लगाएंगे, बोलेंगे तुम किस कभी भी किसी को भी ब्याज दोगे तो तुम्हारा तो खर्चा है, एग्री, लेकिन दूसरे का क्या है? इनकम है। दूसरे का क्या है? इनकम है। तो हमारा, तुम्हारे पास कितने debenture होल्डर हैं? उसने बोला साहब मेरे पास तो एक लाख debenture होल्डर है या दस हजार debenture होल्डर है। इनकम टैक्स का एक अधिकारी, एक ऑफिसर आता है, बोलता है भैया हम दस हजार लोगों को तो नहीं टेक केयर कर सकते, दस हजार लोगों के घर पे तो नहीं जा सकते, तुम्हारे घर पे आते हैं, तुम जिसको भी इंटरेस्ट देना ना उसके आप ना दस परसेंट काट लेना, दस परसेंट काट के आप जमा कर देना यहाँ पे। यानी अगर मैं इसको एक लाख रुपए पेमेंट कर रहा हूं तो आप इसको एक लाख पेमेंट मत करिए, एक लाख में से कितना माइनस कर दीजिए, दस हजार, और दस हजार इसको कर दीजिए, नब्बे हजार यानी इसको पेमेंट कर दीजिए। अब सर कंपनी का कहना है सर मैं जब ऐसा करूंगा तो सामने वाली पार्टी बोलेगी नहीं कि भैया दस हजार क्यों कम दे रहे हो हमें। तो इनकम टैक्स ने बोला उसको सिंपल सी बात कहना है कि आपके पैसे मैंने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दिया है, आप वहां से जाके रिसीव करिए, वहां आप पूछ पूछिए जो भी है।
अब ये जो पर्सन है ये जाएगा कहां, इनकम टैक्स के पास। अब इनकम टैक्स इसके पास नहीं आएगा, ये जाएगा इनकम टैक्स के पास कि मेरे दस हजार रुपए का हिसाब दो। तो इनकम टैक्स बोलेगी तुम्हारी इनकम पहले बताओ, उसके ऊपर हम टैक्स निकालेंगे, टैक्स निकालेंगे। अब आपके दस हजार रुपए, अगर आपके जेन्युइनली इतनी इनकम नहीं है कि आप टैक्स भर पाओ तो हम आपके दस हजार वापस कर देंगे, विद इंटरेस्ट वापस करेंगे, आप चिंता क्यों कर रहे हो। और अगर आपकी इनकम ज्यादा बन रही है तो ये दस हजार तो मेरे पास है और टैक्स लाओ। कंपनी ने कहा सर ये तो देखो थोड़ी सी टेंशन वाली काम है, और बोला इसका हर एक बार मुझे रिपोर्ट चाहिए। अगर कंपनी की बात करें तो कंपनी जैसे ही अपना पी एंड एल बनाती है, क्या बना रही है, पी एंड एल। मान लो इसका जीपी दस करोड़ है और इंटरेस्ट का खर्चा इसका मान लो वन करोड़ का है, तो नेट प्रॉफिट अगर मान ले तो कितना आ गया, नौ करोड़। नौ करोड़ पे ये तीस परसेंट का अगर टैक्स दे दे तो साढ़े चार करोड़ रुपए से गवर्नमेंट को टैक्स देना है, सिंपल। लेकिन कंपनी ने क्या करा, बोला यार इनकम टैक्स को क्या पता चल रहा है, एक काम करते हैं, कोई हम तुम्हारे दस हजार नहीं काटेंगे, तुम मेरे पे विश्वास करो, हम तो तुम्हें पूरे देंगे, हमें debenture में पैसे लगाओ। अब जब इनकम टैक्स अथॉरिटी आएगा तो इसका सीधा पी एंड एल उठाएगा और बोलेगा भैया ये इंटरेस्ट जो है एक करोड़ का, इसके ऊपर दस लाख रुपए बनते हैं, जो कि कायदे से दस परसेंट काटने को कहा गया, आप मुझे डिपॉजिट किया आपने मेरे पास? कंपनी ने बोला नहीं सर। तो बोला आपको अब हम ऐसा करते हैं, इसको यहां दिखाने का परमिशन ही नहीं देंगे अब हम आपको। बोला क्यों सर? बोला आपको मैंने बोला था कि आपको दस परसेंट क्या करना है सर, कट करके फिर देना है लोगों को, आपने काटे नहीं, तो हम सिंपल ज्यादा लड़ाई झगड़ा नहीं करते, हम आपको यहां नहीं दिखाने देंगे। आपका नेट प्रॉफिट हो गया सर कितना, दस करोड़, अब इसके ऊपर सीधा आप, आ, तीस परसेंट, मैंने यहां ज्यादा लगा दिया शायद, नौ करोड़ पे तीस परसेंट कितने होते हैं, टू पॉइंट सेवन करोड़ होते हैं, ठीक है। अब आपका दस करोड़, आप सीधा तीन करोड़ रुपए मुझे टैक्स दे दो, हमें कोई दिक्कत ही नहीं है। यानी कंपनी के ऊपर पहले कितना टैक्स जा रहा था, और कंपनी दस करोड़ पे अगर एक करोड़ पे दस लाख रुपए टैक्स भर देती तो कोई दिक्कत नहीं था। अब दस लाख रुपए ना भरने की वजह से कंपनी के ऊपर टैक्स का बर्डन देखो तीस लाख रुपए का आ गया, क्योंकि पहले कितना था टैक्सेबल इनकम हमारा टू पॉइंट सेवन। अगर उसने इंटरेस्ट पे टैक्स नहीं काटा तो फिर उसका इंटरेस्ट पी एंड एल से हट गया, तो जिसकी वजह से उसका इनकम बढ़ गया, और बढ़े हुए इनकम पे अगर हमने टैक्स को कैलकुलेट किया तो कितना बना, तीन करोड़। तो पहले टैक्स कितना भर रही थी टू पॉइंट सेवन, अब कितना भर रही है थ्री करोड़। तो देखा जाए तो कायदे से तीस लाख रुपए उसे ज्यादा टैक्स देना कर पड़ा कम। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कोई लॉस नहीं है, पहले कितना इनकम होता उसका दस लाख, कंपनी ने मिस्टेक किया तो इसकी इनकम बढ़ के कितनी हो गई तीस लाख। इनकम टैक्स ने बोला कोई बात नहीं मत काटो, हम नहीं जा रहे उसके घर पे।
तो अब कंपनी की मजबूरी बन गई है कि जब कभी भी कंपनी कोई भी खर्चा, कोई भी खर्चे की बात करूं, इंटरेस्ट नहीं, चाहे कोई मेरे पास बिल्डर आता है तो बिल्डर को मैं पेमेंट कर रहा हूं, चाहे कोई भी कर रहा हूं, तो जो मेरे खर्चे हैं वो सामने वाले की क्या बन जाएगी ऑटोमेटिकली इनकम। तो हमें बोला जाता है लॉ के हिसाब से कि भैया एक रूल आया 94, सेक्शन 94 से लेके 94 जे तक का रूल आया, मतलब 94 हमारा बी है, 94 सी है, 94 डी है, ऐसे करके सीक्वेंस में रूल आया कि अलग-अलग लोगों के अलग-अलग खर्चों पे रूल बनाया गया कि आपको इसके ऊपर टैक्स काट लेना है, टैक्स काट लेना है। काटने को थोड़ा सा इंग्लिश में बोला गया डिडक्ट करना है, ठीक है ना। टैक्स क्या करना है, डिडक्ट करना है। किस पे डिडक्ट करना है, जो भी आपने सोर्स ऑफ इनकम उसकी थी उस पे। तो इसलिए इसका नाम पड़ गया that is TDS, tax deducted at source. तो जब हम इंटरेस्ट का पेमेंट करेंगे तो हो सकता है एग्जामिनर बोले कि भैया टीडीएस भी एंट्री करके दिखाना है, जो 10% काटोगे उसकी भी एंट्री करना है। और हो सकता है कि एग्जामिनर बोले कि टीडीएस वाला कोई रूल एंड रेगुलेशन होगा ही नहीं, टीडीएस का कोई मतलब नहीं बनता। तो दो पॉइंट्स हो जाते हैं। इंटरेस्ट जब पेमेंट करोगे, यानी ये वाली जो एंट्री करी है, ये एंट्री तो एकदम सिंपल है, ये एंट्री जो करा है ये तो सिंपल है, कहीं भी यहाँ पे इनकम टैक्स या टैक्स काटने वाली बात तो है नहीं, तो ये तो एंट्री हो गई सिंपल। लेकिन जब टीडीएस वाली बात आएगी तो इसके अंदर दो एंट्री, मतलब कुछ ना कुछ पार्ट तो ऐड होगा ना, क्योंकि कंपनी पहले टैक्स काटेगी फिर टैक्स काट के इनकम टैक्स को जमा कराएगी, वो एंट्री दो इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाएगा। यानी सर इंटरेस्ट की हम अगर बात कर ही रहे हैं, अगर सर हम इंटरेस्ट की बात कर ही रहे हैं तो दो तरीके से इंटरेस्ट कैलकुलेशन हो सकता है। कौन कौन सा इंटरेस्ट कैलकुलेशन हो सकता है सर? एक हो सकता है विदाउट टीडीएस, एक हो सकता है sir without TDS. Sir TDS का फुल फॉर्म क्या है? Tax deducted at source, tax deducted at source की दे देना है ये वाला, हाँ, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। और सर एक हो सकता है साहब क्या, विद टीडीएस, एक हो सकता है विद टीडीएस। हम दोनों ही एंट्री को करके देखेंगे, एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो 10% debenture rupees दस लाख। इसकी एंट्री करनी है और इशू से लेके इंटरेस्ट तक की एंट्री करनी है। और इंटरेस्ट हमेशा याद रखना कब पेमेंट होता है, जब क्वेश्चन बोल दे तब, और क्वेश्चन नहीं बोलता तो साल के एंड में, ठीक है ना। कब पेमेंट होगा, जब क्वेश्चन बोल दे तब, और कुछ ना बोला हो तो साल के एंड में ब्याज दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर हम इसके इशू की एंट्री करें तो पहली एंट्री इशू की मान लेते हैं एक अप्रैल को कर रहे हैं, एक चार को इशू की। अब इंटरेस्ट वाले पॉइंट में डेट इन्वॉल्व हो जाएगा और डेट इंपॉर्टेंट रहता है जर्नल एंट्री में करना, ठीक है ना। एक चार दो हजार चौबीस, एक चार दो हजार चौबीस को अगर एंट्री करें तो पहले बैंक अकाउंट डेबिट होगा और टू debenture एप्लीकेशन मैं स्टार्टिंग से लेके चल रहा हूं, दैट इज आपका दस लाख। इसके बाद क्या होगा sir, debenture application to ten percent debenture, that is दस लाख। और सर बीच में कुछ हुआ ही नहीं, तो सर इसकी डेट कब आएगी बताओ, इसकी भी डेट आएगी। अब इंटरेस्ट की भी एंट्री बोला गया है कि also pass journal entry for interest, तो मैं अब इंटरेस्ट की एंट्री करूंगा इकतीस तीन दो हजार पच्चीस में। तो सबसे पहले ड्यू करूंगा इंटरेस्ट ऑन debenture, किसको देना है भाई ये, debenture होल्डर को। कितना देना है, दस लाख रुपए पे दस percent, that is one lakh. क्या इसको पैसा दे दिया आपने? नहीं, अब पैसा देना होगा। कैसे देंगे, debenture holder to bank, ये पैसा देने की एंट्री हो गई। अच्छा बीइंग भी लिख दूं मैं, है क्योंकि पहले वाली तो लिखा हुआ है, इसका तो हमने लिखा ही नहीं, तो मैं बीइंग भी लिख देता हूं। बीइंग इंटरेस्ट अमाउंट ड्यू, और बीइंग क्या होगा बताओ, इंटरेस्ट रिसीव थोड़ी, पेड, ठीक है, इंटरेस्ट अमाउंट पेड। यहां तक समझ में आई बात आपको? चलो सर एक एंट्री और होना चाहिए, आ, थोड़ा साइज रिड्यूस करके ऊपर ले जाते हैं, नीचे ही करेंगे ठीक रहेगा। एक एंट्री और होना चाहिए किसका सर, और ये किस डेट पे होगा, डेट इंपॉर्टेंट है। एक और एंट्री होगा इकतीस तीन। एंट्री क्या करोगे sir, statement profit and loss to interest on. बहुत सारे राइटर ये एंट्री नहीं करते हैं और अजम्पशन ले लेते हैं कि ये एंट्री अकाउंटेंट कर देगा बाद में, लेकिन हम स्टार्टिंग से लेके चलेंगे इस एंट्री। बताइए कोई दिक्कत इसमें? यहां कोई भी टैक्स वैक्स वाला पंगा नहीं आया, सिंपल। अब हम बात करेंगे सर टीडीएस वाली एंट्री की विद टैक्स, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल लिख लेते हैं।
Debenture ten percent debenture issue rupees ten lakh and TDS, कई बार टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स होगा, कई बार टीडीएस, टीडीएस फाइव परसेंट मान लो। मैंने एक एग्जांपल लिया, हालाँकि इंटरेस्ट के ऊपर जेन्युइनली जो कि सेक्शन में लिखा हुआ है बोला गया दस परसेंट काटो, इसलिए आप हमेशा याद रखना जब बैंक में आप एफडी कराओगे ना, आपको दस हजार ब्याज मिलना होगा तो दस हजार ब्याज नहीं मिलेगा। बैंक वाले क्या करते हैं कि उस पर दस परसेंट काट लेंगे और आपको नौ हजार ही बैंक क्रेडिट करेंगे। और बैंक से जब आप पूछने जाओगे ना कि भैया हमारे दस हजार ब्याज आने थे लेकिन आपने तो नौ हजार ही दिया, बोला कि दस हजार आपका टैक्स कट गया है, वो जाके आप गवर्नमेंट को दो। इससे बचने का एक तरीका होता है, हमें नाइन, आ, एक फॉर्म भरना पड़ता है फिफ्टीन एच के नाम से। जब कभी भी एफडी कराओ तो बैंक में बोल दो भाई फिफ्टीन एच का फॉर्म दे दो मुझे। वो फॉर्म जब आप भर देते हो तो बैंक वाले उस पे टीडीएस नहीं काटते हैं, ये रूल होता है। तो कई बार हमने मान लो पांच लाख रुपए की एफडी कराई कि भैया पांच साल के लिए एफडी कर लो, तो जो उस पर ब्याज मिलेगा ना तो सारा का सारा काट लेंगे। अगर मान लो दो लाख रुपए ब्याज मिला है तो बीस हजार बैंक रख लेंगे। अगर वही हम फिफ्टीन एच फॉर्म भर देते हैं तो फिफ्टीन एच फॉर्म भरने के बाद बैंक वाले हमें पूरा का पूरा दो लाख दे देगा। और अगर आपने पांच साल के लिए एफडी कराया तो आपको हर साल फिफ्टीन एच फॉर्म भरना पड़ेगा बैंक में जाके। और डिक्लेरेशन फिफ्टीन एच क्या है बेसिकली डिक्लेरेशन के भैया हमारी इतनी इनकम नहीं है कि तुम टैक्स काट लो, और वो हमें हर साल बैंक में भरना पड़ता है। लेकिन कंपनी वगैरह में ऐसा नहीं चलेगा, ये ऑप्शन सिर्फ बैंक में दे रखा है, क्योंकि बहुत सारे बैंक में एफडी जो करते हैं ना, मेजोरिटी जो देखा जाता है ना वो सीनियर सिटीजन का होता है, क्योंकि वो सोचते हैं यार अब बुढ़ापा आ गया है, अब कमाएंगे कहाँ करेंगे। अगर उन्होंने पूरे साल में जिंदगी में मान लो दस बारह लाख रुपए है उनके पास, तो महीने का उनका बन जाता है दस बारह हजार ब्याज आ जाता है और उनका खर्चा पानी अच्छे से चल जाता है। तो दस बारह हजार रुपये ब्याज आ रहा है तो साल की इनकम तो बनी भैया एक लाख बीस हजार रुपये, महीने का दस बारह हजार, एक लाख बीस हजार, उस पर भी तुम बारह हजार रुपये सरकार काट लेते हो। तो गवर्नमेंट ने बोला भैया ये तो दिक्कत है, हम पेंशन भी दे रहे हैं ताकि तुम अपना, अपने सहारे के लिए कुछ करो और तुम्हारे से तो वो क्या करते हैं एक फिफ्टीन एच फॉर्म भर देते हैं, तो उनका जो टीडीएस कटना होता है वो नहीं कटता। ये तो हो गई जनरल नॉलेज की बातें। चलिए sir, ten percent debenture issue दस लाख, टीडीएस काटेगा पांच परसेंट। तो हम यहां पे इशू की एंट्री भी करें या ना करें, ये चल जाएगा। इशू की एंट्री तो सेम ही रहेगी ना, ठीक है। तो मैं सिर्फ इंटरेस्ट से बात करता हूं। तो इंटरेस्ट की एंट्री जो स्टार्ट होने वाला है वो कब स्टार्ट होने वाला है, इकतीस तीन दो हजार पच्चीस को। सबसे पहले क्या करेंगे, इंटरेस्ट अकाउंट या इंटरेस्ट ऑन debenture लिखते हैं, ऑन debenture कितने रुपए, इंटरेस्ट कितना हुआ सर, एक लाख, इंटरेस्ट तो एक ही लाख होगा। अब क्या हम debenture होल्डर को पूरे इंटरेस्ट दे दें?
अगर मैंने debenture होल्डर को एक लाख दे दिया तो गवर्नमेंट क्या करेगा, हमारे प्रॉफिट एंड लॉस से इंटरेस्ट काट देगा। तो अब हमें जो debenture होल्डर को पैसे देने हैं दस परसेंट काट के देने हैं, तो debenture होल्डर में जाएगा सर नब्बे हजार और टू आ जाएगा टीडीएस दस हजार, और ये टीडीएस पेबल है, पेबल है, मैंने पे लिख दिया, पेबल है ये, मतलब सरकार को देना है, मैंने काट लिया, देना है। अब मुझे debenture होल्डर को पैसे देने हैं, कितने पैसे देंगे बताओ? मैं करूंगा debenture होल्डर टू बैंक, कितने पैसे दूं? अगर मैं पूरे के पूरे एक लाख दे देता हूं तो इसका मतलब क्या होगा बताओ? कितना पेमेंट करें debenture होल्डर को, एक लाख या नब्बे हजार? नब्बे हजार। एक लाख कर दिया तो फिर मेरा इंटरेस्ट हटा देगा वो तो नब्बे हजार। अब मैं अपना खर्चा कितना लिखूं, क्योंकि मैंने नब्बे हजार दिया है इंटरेस्ट और दस हजार उसके बिहाफ पे गवर्नमेंट को दे दिया, तो मेरा खर्चा तो पूरा एक ही हुआ ना मेरे जेब से। तो मैं जो सेम डेट होगा ये इकतीस तीन दो हजार पच्चीस को और इकतीस तीन दो हजार पच्चीस को मैं क्या करूंगा सर, मैं जो स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में जाऊंगा, स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस और टू interest on debenture. तो आप देखो इंटरेस्ट ऑन debenture तो मैंने एक लाख ही लिखा है, समझ में आई बात? अब जो दस हजार है वो मेरे पास पड़े हुए हैं, अगर मैं अपने पास लेके घूमता रहा तो सरकार बोलेगा तूने उससे रख लिया फिर रख लिया, इस पे ब्याज भी दे तू मुझे, तो हमें और पेनल्टी भी लगाएगी, तो हमें उसका इंटरेस्ट जैसे ही रखना है अपने पास, ज्यादा देर होल्ड नहीं करना, इनकी डेट होती है प्रॉपर, हमें फटाफट सरकार को दे देना है। तो जब मैं सरकार को दूंगा तो टीडीएस पेबल और टू बैंक दस हजार, जो मैंने उससे दस हजार काटे थे वो दस हजार मैंने दे दिए। देखिए आप देखिए मेरे बैंक से तो पूरे एक लाख ही निकले, दस यहाँ पे सरकार को गए और नब्बे इसको गए, तो मेरे जेब से एक लाख निकल गए। और इंटरेस्ट भी मैंने पी एंड एल में कितना डाल दिया, debenture होल्डर को नब्बे हजार मिला और दस हजार debenture होल्डर को अगर लेना है तो वो उसे जाना पड़ेगा किसके पास, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास, और उसे बताना पड़ेगा भैया मेरी इतनी इनकम नहीं है, मेरे पैसे वापस दे। तो वो बहुत सारे कुछ सवाल पूछेंगे, उस सवाल के सही सही इसने जवाब दे दिए तो इसके पैसे वापस हो जाएंगे। अगर इनकम टैक्स को लगेगा कुछ गड़बड़ है, फटाफट से क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग कर रहा है, गोल्ड खरीद रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, क्योंकि इसका पेन नंबर डालते इनकम टैक्स का सारी डिटेल आ जाएगी, और जैसे ही पैन नंबर डालते सारी डिटेल आ जाएगी, तो उसके साथ साथ फिर बोलेगा भैया तेरे पास इनकम नहीं है तो इतने सारे काम कैसे कर रहा है तू। इसलिए कभी भी आप जैसे खर्च करने जाओ, मैं सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, गोल्ड लेने चले जाओ, बोल दो दो लाख रुपए का गोल्ड चाहिए, बोलेगा बिना पैन कार्ड के देंगे नहीं हम आप, पैन कार्ड दो तब देंगे। आप पूछोगे पैन कार्ड क्यों, हमें टैक्स वालों को बताना है ना कि आप दो लाख का गोल्ड खरीद रहे हो। फिर टैक्स वाले को अगर पता चल जाएगा कि दो लाख का गोल्ड खरीद रहा है, मीन्स आपकी इनकम ज्यादा है तभी तो दो लाख रुपए का सामान खरीद रहे हो। तो ये रूल बना हुआ है, ठीक है ना। और ऊपर से आपका और सेम अगर आप ऐसा करते हो, एक और बात बताता हूं, बैंक के अंदर आप एक लाख रुपए रखो और दस बार रख लो निकाल लो, तो इनकम टैक्स बैंक वाले बोलेंगे भैया ये रख रहा है निकाल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मजाक कर रहे हो, आप रख रहे हो निकाल रहे हो, आपको अच्छा लग रहा है, बैंक वाले को परेशान कर रहे हो। बैंक वाला सोचेगा भैया इसका काम अच्छा चल रहा है, कहीं से फिर दूसरा पैसा आया है फिर इसने निकाल लिया, फिर कहीं से दूसरा पैसा आएगा रखा फिर निकाल लिया। बैंक के अंदर अगर आपने 20 लाख रुपए 20 लाख रुपए लेन देन कर लिया, उसके बाद जब आप एक लाख रुपए रखने जाओगे तो आपके एक लाख रुपए रख लेंगे, उसके बाद वो आ, शायद एक परसेंट अगली बार एक लाख को जब निकालने जाओगे बोलेगा एक लाख है ही नहीं, निन्यानवे हजार है। बोलोगे सर मैंने तो रखे कितने, एक लाख, वो बोलेगा वन परसेंट टीसीएस कट गया, जाओ गवर्नमेंट से बात करो आप। यानी आप जब पैसे रखोगे बीस लाख के ऊपर बैंक में तो वो पैसे आपको पूरे नहीं मिलेंगे, रखोगे तो पूरे, उस पर टीसीएस कट जाता है, टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स कट जाता है, और उसके बाद आपको वो एक हजार रुपए लेने के लिए सरकार के पास जाना पड़ेगा और सरकार पूछेगी कि भैया बीस लाख रुपए तू क्या कर रहा था इधर उधर, उसका जवाब दोगे तो उस पैसे मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे आपके। तो गवर्नमेंट आज के टाइम पे इतना एक्टिव है कि आपका पैन नंबर आधार से लिंक करना। अब स्टूडेंट का भी मैं सिंपल बात करूं ना, स्टूडेंट बड़े फ्रॉड होते हैं, मैं सिंपल सी बात करूं, बीस बीस हजार रुपए में बीएड कर लेते हैं लोग, सर्टिफिकेट बना लेते हैं। देखोगे क्या कर रखा है, बीटेक और इंजीनियर है और आता कुछ नहीं है, लेबर वाला काम भी नहीं आ रहा उसको। तो ये क्या है, ये सिर्फ डिग्री ले रहे हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लेना चाहता, जो कि विलेजेस में यूनिवर्सिटी खोल रखा है और सिर्फ उनका काम ही है कि पैसे लेके डिग्री दे दो और उस तरीके से। तो अब आपका एक एजुकेशन पैन नंबर भी बन रहा है सबका। आप जब कॉलेज में जाओगे तो आपको अलॉट हो जाएगा। अब प्राइमरी से बनता है वो, अब बच्चों को एक पैन नंबर मिल जाएगा प्राइमरी से ही, और दूसरे स्कूल में जाना है एडमिशन लेने के लिए, बोले कुछ मत दो, बस पैन नंबर दो, वो कंप्यूटर पर डालेंगे सारी डिटेल। यानी अब आपको कोई डॉक्यूमेंट कैरी नहीं करना, वो हो गया एप्लीकेबल, इस साल से एप्लीकेबल हो गया प्राइमरी। अब जब आप कॉलेज में जाओगे तो कॉलेज में भी एक यूनिक नंबर जैसे है वही नंबर मिलेगा आपको। जहां भी एडमिशन लेना है, जॉब पे जाओगे, जॉब वाला फटाफट आपको वो नंबर देखेगा, पता चल जाएगा किस यूनिवर्सिटी किया है किससे नहीं किया है। पहले बच्चे क्या करते थे, गांव से भी ग्यारहवीं कर रहे हैं और दिल्ली से भी ग्यारहवीं कर रहे हैं, दो दो जगह से डबल कर रहे थे। एक करते थे भैया मैं बीएड भी कर रहा हूं और एमए भी कर रहा हूं या एमकॉम भी कर रहा हूं, तो डबल कर लेते थे, वहां पे कुछ और बोलते थे, वहां कुछ और बोलते थे। तो अब ऐसा नहीं चलेगा, डुप्लीकेसी, एक नंबर होगा। अगर आपने मेरे पास एडमिशन ले लिया और आप यही एडमिशन दूसरी जगह लेने जाते हो तो उस सिचुएशन में जैसे ही पैन नंबर डालेगा बोलेगा आपका एडमिशन वहां चल रहा है तो यहाँ एडमिशन होगा नहीं। बहुत सारे मैनी स्टूडेंट ऐसे हैं जो मेरे पास इलेवन ट्वेल्थ में भी आते हैं और वो क्या करते हैं, गाँव से वो पढ़ रहे होते हैं और प्लस सीबीएसई से भी भर देते हैं, क्योंकि दोनों बोर्ड अलग है, दोनों को पता ही नहीं चल पाता। तो इससे कहीं ना कहीं डेटा जो है मिसमैच रहता है गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट तो मानेगी कि दो बच्चा पढ़ रहा है हमारे भारत के अंदर, लेकिन पढ़ कितना रहा है, एक ही पढ़ रहा है। तो वो नंबर कॉलेज में जाते ही आपको अलॉट हो जाएगा, इस बार भरवाएंगे फॉर्म तो उसके साथ ही भरा जाएगा। और बाकी प्राइमरी से बच्चा है वो होता है, क्योंकि प्राइमरी में भी ऐसा हो रहा था कि चलो ठीक है घर के पास वाले स्कूल में भेज दो, तीन साल का बच्चा है, उसके बाद फिर हम ई डब्ल्यू एस या फिर कहीं और भेज देंगे। कहीं और जाते थे, भैया बच्चा कहीं पढ़ रहा था पहले, नहीं जी नहीं घर में ही था, हमने घर में ही पढ़ा है। तो अब जो छोटी स्कूल भी है वो उसका पेन नंबर अलॉट कर देगी उसी टाइम। अब जब दूसरे स्कूल में जाएगा तो बोलेगा भैया वो वहां पढ़ रहा था, तो वो सारी डिटेल वहां पे क्या होगा, मैच हो जाएगा उसका। तो ये पूरा का पूरा गवर्नमेंट का कुछ है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट बहुत सारी चीजें चेंजेस करती है और बहुत सारी चीजें लोगों को पता नहीं होता, लेकिन फिर गवर्नमेंट करती रहती है कुछ ना कुछ। तो ये हो गया हमारा विद टीडीएस, यहां तक कोई दिक्कत? तो हमने क्या क्या पढ़ लिया सर अभी? अभी एक इंटरेस्ट का पहले, सबसे पहले हमने पढ़ा आज के क्लास में कि रिडम्पशन के टर्म्स क्या हैं, और फिर हमने इंटरेस्ट देख लिया। इंटरेस्ट के कितने पॉइंट्स हो गए सर? दो पॉइंट्स हो गए। नंबर वन कौन सा पॉइंट्स हो गया? विदाउट टीडीएस और विद टीडीएस। जब एग्जामिनर बोलता है कि टीडीएस है तभी ये वाली एंट्री करनी है, जब इंटरेस्ट एग्जामिनर बोलता है pass journal entry for interest, then ये वाली एंट्री करनी। टीडीएस है नहीं लेकिन पूछ ले, क्या कोई भरोसा थोड़ी है, फुल फॉर्म पूछ ले टीडीएस का एक नंबर में, हाँ ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा किसका, इंटरेस्ट। अब लास्ट टॉपिक क्या रहता है सर हमारा, डिस्काउंट रिटर्न ऑफ करने का। सर डिस्काउंट रिटर्न ऑफ कैसे किया जाएगा? एक अकाउंट के फॉर्म में डिस्काउंट रिटर्न ऑफ किया जाएगा। तो आपकी किताब के मैं कुछ क्वेश्चंस दिखा देता हूं, क्योंकि ये कराने के बाद आपको सिंपली समझ में आ जाएगा। पेज नंबर, क्वेश्चन नंबर कौन सा है भाई, कौन सा? इंटरेस्ट वाली बोल रहा हूं मैं, मेरे को देख, हमने अभी कौन सा किया दिख नहीं रहा। हमने इलेवन कर लिया था, इलेवन के बाद पेज जाएगा इधर, इधर के बाद पेज जाएगा इधर। ये जनरल एंट्री तो दिख रहा है लेकिन क्वेश्चन नंबर नहीं दिख रहा मुझे। चलो यहीं से आगे बढ़ते हैं फिर। कहाँ चला गया, ये रहा इलेवन, नहीं इलेवन हो गया ना, इलेवन हो गया। और इंटरेस्ट छः महीने में भी दिया जाता है और साल में भी। तो जैसे ही इंटरेस्ट दोगे, अगर छः महीने में दे रहे हो इंटरेस्ट तो आपको कैलकुलेट करते टाइम पे सिक्स बाई ट्वेल्व करना, टीडीएस तब भी कट करना है आपको। यही है क्वेश्चन। हाँ वही मैं देख रहा हूँ, मेरे को मिलने की नहीं रहा। कहाँ से स्टार्ट है ये?
अच्छा ये रहा क्वेश्चन। हाँ तो एक क्वेश्चन आपके सामने ये था, सिंपल क्या कहता है कि आपके debenture है रुपीस दस लाख के, ट्वेल्व परसेंट debenture है, तीस सितंबर शो द नेसेसरी इंटरेस्ट जो पेबल है तीस सितंबर को करेंगे और दिसंबर में करेंगे, दो बार करना होता होगा। Entry related interest on debenture इकतीस मार्च को, assume the all payment was debenture holder and government were made at in time, tax deducted at source ten percent. तो ये विद टीडीएस वाला है, तो इसके अंदर सिंपल सी बात है, debenture इंटरेस्ट, debenture होल्डर, और यहाँ पे देखो मैंने टेक टीडीएस लिख दिया था, यहाँ tax income tax payable account, बात एक ही, आप टीडीएस लिख दो, debenture टू debenture अकाउंट, और ये फिर फाइनल, और फिर लास्ट में आपका ये तो टैक्स पेमेंट कर दिया, और लास्ट में फिर से इसने इकतीस मार्च को एंट्री करा क्योंकि साल में दो बार होगा, तो दो बार सारा ये प्रोसेस किया, और लास्ट में स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, ये वाली तो लास्ट में एक ही बार होगी जो कि भेज दिया इसने। Interest accrued due outstanding interest, ये तो सिंपल है ये तो। अब इसके बाद है हमारा डिस्काउंट राइट ऑफ। भैया डिस्काउंट राइट ऑफ फिर शाम को ही होगा आज, ठीक है ना, आज फिर ये खत्म हो पाएगा। हमारा टारगेट था कि भैया कल हो जाए, लेकिन नहीं हो पाएगा। आज शाम को हम क्लास रखते हैं, जैसे कि हम छः बजे रख लेते हैं क्लास, क्योंकि दो घंटे का टॉपिक नहीं है, छः बजे रहे और सारा का सारा ये टॉपिक बिल्कुल कंप्लीटली ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद आपको फिर सिंपल अपने प्रैक्टिस करेंगे। अगला चैप्टर जो हम स्टार्ट करेंगे that is redemption of debenture, redemption of debenture start करेंगे अगला टॉपिक। टीडीएस ईयर का होगा सिक्स मंथ का। टीडी जब आप देखो, एक बच्चे का पूछना है सर टीडीएस जो होता है वो साल का कटता है या फिर छह महीने का? मैंने जैसे आपको दिया, आपकी इनकम उसी टाइम बनी तो उसी टाइम कट जाएगा। ये एक दिन का भी हो सकता है, दस दिन। जैसे ही मैंने खर्चा पेमेंट किया, अपने प्रॉफिट एंड लॉस में खर्चा दिखाया, टीडीएस काटना पड़ेगा मुझे। कई बार ऐसा होता है, देखो समझो गवर्नमेंट के कुछ रूल ऐसे होते हैं ना जो कि बहुत ही टफ रूल होते हैं। जैसे मान लो मेरे कंपनी के पास ना पैसे देने के लिए, ब्याज देने के लिए पैसा ही नहीं है। अब ब्याज देने के लिए पैसा नहीं, मैंने बोला इंटरेस्ट दे दूंगा तेरे को, जिसको इंटरेस्ट मिलना है उसको मैं बोल रहा हूँ दे दूंगा, उसकी इनकम बनी नहीं, मैं दे दूंगा, लेकिन सरकार बोलती है तू उसको दे देगा, तू समझ मेरे को पहले टैक्स का पैसा तो काट के दे ही दे। तो यानी हमारे पास पैसे नहीं लेकिन हमें सरकार को देना पड़ता है। वो सारी चीजें आप एक बार इनकम टैक्स में जब पढ़ोगे b.com फाइनल ईयर में, तब आपको पता चलेगा। चलिए।